दोस्तों जय हिंद, मैं अजमत अंसारी, ANSARI INSTITUTE की तरफ से आप सभी का अभिनंदन करता हूं अपने एक नए वीडियो में। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग NIOS के बाइफर्केशन अर्थात NIOS ने अपने syllabus को बाइफर्केट किया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत, ताकि छात्रों के ऊपर से दबाव कम हो सके। उन्होंने अपने syllabus को बाइफर्केट किया है। इस सिलसिले में हमने कई वीडियो बनाया और कई सारा वीडियो अपलोड भी कर दिया। हो, हो सकता है कि उन सब वीडियो को आप देख चुके हैं। अगर नहीं देखे हैं, जो सब्जेक्ट आपके काम का उस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। और ध्यान रहे, हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि नियमित रूप से हम आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो बना सकें और आप तक पहुंच सकें। आज का वीडियो सीनियर सेकेंडरी का एक सब्जेक्ट है होम साइंस, जो बहुत सारे छात्र इस सब्जेक्ट को लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, उसी को लेकर है होम साइंस, जिसका कोड 321 है। इसमें भी ठीक उसी प्रकार सब डिवीजन हुआ है जैसा कि पहले बाकी सब्जेक्ट्स में मैंने बता, मैं बता चुका हूँ कि टीएम में लगभग 40% आपके syllabus का कैरी कर रहा है। देखिए, जो भी आपका syllabus है उसका 40% टीएम में से आएगा और पब्लिक एग्जामिनेशन में 60% syllabus को कवर किया जाएगा। इस पब्लिक एग्जामिनेशन के syllabus को भी फिर दो हिस्से में बांट दिया गया है। इसका 50% ऑब्जेक्टिव और 50% सब्जेक्टिव, अर्थात आपका syllabus ओवरऑल तीन हिस्से में बाइफर्केट किया गया है। तो हम लोग पूरे थोड़ा डिटेल में आते हैं। देखिए, होम साइंस में कौन-कौन से जो चैप्टर्स हैं जो कि टीएमए में आ रहे हैं। देखिए, लेसन 1 ये home family and home science, lesson 3 family health and security, lesson 4 food nutrition and health, lesson 7 purchase and storage of food, lesson 8 preparation of food. ये चैप्टर्स जो हैं, इसके अलावा और कौन-कौन से चैप्टर्स हैं देख लीजिए। यहाँ पे लेसन 10 ध्यान से देखिएगा, ये lesson 10 family resource management, lesson 11 time and energy management, lesson 18 growth and development, और इसके अलावा lesson 22 introduction to fabric science, lesson 23 yarn its construction, और लेसन 25 ये जो है कोर मॉड्यूल से ये जो चैप्टर्स हैं जो कि आपके टीएमए में एप्लीकेबल होंगे। इसके अलावा कुछ जो ऑप्शनल मॉड्यूल है, ऑप्शनल मॉड्यूल में से क्या क्या रहेंगे, लेसन 28, अर्थात इन दोनों में जहां तक मुझे मालूम है ये वैकल्पिक हैं, इन दोनों में से कोई एक आपको करना होगा। तो ये होम साइंस का टीएमए के जो लेसन्स थे, ये पूरे लेसन्स मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, 12 लेसन्स हैं और ये आपके सिलेबस का 40% कवर कर रहा है। अब हम चले आते हैं जो कि 40% जैसा कि मैंने बताया आपको टीएमए कवर कर रहा है और बाकी 60% जो है आपके पब्लिक एग्जामिनेशन में आएगा। अब इस 60% का आधा जो है वो ऑब्जेक्टिव होगा। तो ऑब्जेक्टिव में कौन कौन से लेसन है देखिए, ऑब्जेक्टिव में सब मिला के 10 लेसन है। कौन कौन से 10 लेसन है? Lesson 5 meal planning, lesson 6 nutrition status, lesson 12 space management, lesson 13 income management, lesson 14 energy conservation, lesson 19 growth and development, lesson 27 care and maintenance, lesson 24 fabric construction. और इसके अलावा ऑप्शनल मॉड्यूल से जो चैप्टर है lesson 29 cleaning and cleaning materials, और इसके बाद लेसन 29 कलर। तो ये दो चैप्टर्स में मुझे उम्मीद है कि ये दोनों वैकल्पिक रहेगा, इसको करें या इसको करें। ठीक इसी प्रकार हम लोग चले जाते हैं जो इनका सब्जेक्टिव पार्ट है, अर्थात अभी मैंने जो डिस्कस किया ऑब्जेक्टिव पार्ट था, अब जो सब्जेक्टिव पार्ट है, सब्जेक्टिव पार्ट में देखिए 10 लेसन हैं। लेसन 2 सबसे पहले ethics in daily life, daily living, lesson 9 food preservation, lesson 15 environment management, lesson 16 household equipment, lesson 17 consumer education, lesson 20 adolescence, lesson 21 concern and issue in human development, lesson 26 selection of textile and clothing, उसके बाद lesson 30 maintenance of premises, lesson 31 aesthetic at home. तो यहाँ पे जो 30 31 दो चैप्टर दो बार रिपीट किया गया है, अर्थात ये या तो ये 30 और 31 कीजिए या ये 30 और 31 कीजिए। इसमें जो लेसन 30 एक और है design, lesson 31 embroidery stitches. तो ये तमाम जो हैं आपके होम साइंस, होम साइंस ढेर सारे कैंडिडेट लेते हैं। ये आपका जो न्यू सिलेबस जो बाइफर्केट हुआ है, जो नया पैटर्न आपका बना है, मैं आपको या, याद दिला दूं, आपकी आपके चैप सभी तमाम चैप्टर सेम है, बस चैप कौन से चैप्टर से टीएम में आएगा, ऑब्जेक्टिव आएगा, सब्जेक्टिव आएगा, उसी को फिर से रीडिफाइन किया गया है, उसका एक नया पैटर्न तय किया गया है। मैं जो कुछ भी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ NIOS के वेबसाइट पर अवेलेबल जो इनका कॉन्टेक्ट है उनके आधार पे दे रहा हूं। अगर मेरे बोलने समझाने में किसी प्रकार की कोई त्रुटि या भूल होती है तो आप NIOS के वेबसाइट पर जो कंटेंट अवेलेबल है वही मान्य रहेगा, उसी को आप मान्य समझें। तो मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।